बसकार फैंड कैसे हो आप लोग crystall фак कब दोरраж तो सुझन आई दर्द और तेबिलेट ठागे रात में झिकलेंfö और अभी मैं अपने दुकान पर हूँ, मोबाइल रिपेर वाल, मेरा फैन चार्ज हो रहा है, बेड़ो वगएरा, एडिट वगएरा देख रहा हूँ, क्या करना चे क्या नहीं, यहां पर एडिटिंग वगएरा का काम चालू है friends, और यह मेरा अपना मोबाइल रिपेरिंग क आप लोग को पता है, लो देख लो, यहीं अपना भाई मोबाइल रिपेरिंग वाली सॉप है, और मेरी यह बाइक खड़ी है आगे, आँ भाई मेरी कुरसी, अब चलता हूँ friends, बज गये है तीन, अब चलता हूँ सॉप को क्रोज करता हूँ, और खाना होना खाता हूँ, थोड़ा सा अराम करता हूँ, फिर साम को पांच बिचे सॉप खोलूँगा, पांच से नौ, यह दस तक खोलूँगा, उसके बाद काम पे निकल जाओंगा, और जो भी हिसाब किताब रहेगा, आपको बता हूँगा, यह कि कुविंग का हो से तो टेटेल दूँगा, मैं कह अहां पे हूँ, कहां नहीं हो, रात का कैसा, दिन दिन तो गिन में गाड़ी चलाया, और दिन में जब जब गाड़ी चलाता होना, तो मेरे पैर में दर्द होता है, अलाकि यह पैर फिसल गया था, हलका बारी सोगी थी वो नाला था, मतलब जम करके क्रोस कर उतर पानी था, तो थोड़ा सा पैर ऐसा सा मुड़ गया था, तो थोड़ा सा मुच आ गया, अभी थोड़ा सा कम है, अलका बुलका दर्द है, दवा भी नहीं खाया है, आज मैंने, तो दवा हो से के रात में खाके जाओंगो, ताकि पेन ना हो जाओंगो, दवा एक पेन के लिए लिए ल जोब भी रहेगा डिटेल आपको बताते हैं आज काम होता है नहीं होता है कितना होता है दोजार का टार्गेट पूरा होता है अब सुवह बकरीद है तो कई भाई लोग फुटी रहेगा तो साथ धंदम आपे अच्छा रहेगा तो कारे खड़ी रहेजी तो डिमांड ज्यादा आने वाला है यह चीज तो मुंबई में भी लग गया यार वाला वार एल में है देखो आल्टियों के पास आई यह नो इंट्री वाला सिस्टम भाई सब जगा फैलते जा रहा है तो फ्रेंट्स आज घर से निगला था मैं सिधा एरपोर्ट के लिए तो पहली बुकिंग मुझे रसियंस का लगता है रसियंस की जो बुकिंग लगती है वो साकी ना कैसे टर्मिनल टू का लगता है मुझे तो पैसेंजर को ड्रॉप किया उसके बाद वहां से ओला मुझे टर्मिनल टू लगता है और ओला का जो टर्मिनल टू लगता है ना फ ओला का जो टर्मिनल टू मुझे फोन आ रहा केस्टमर का बात कर लेता हूँ तो भाई मालाबार हिल है बुकिंग फेंड्स तो पहली बुकिंग एरपोर्ट पे ड्रॉक किया साकी नाका से 2 km का 87 या कुछ 80 रुपया मिला मुझे और ओला का फिर मुझे एरपोर्ट से मालाबार हिल का कुछ 490 रुपया मिला है और अभी बुरिवली का बुकिंग लग जा हूँ पिक करने जा रहा हूँ 4 km दूर से पिक आया है तो चलो फिक करते हैं और बात करते हैं उसके बात बुकिंग का तो वह नो इंट्री वाला देखो लगा दिया ने तो पटाक से पैसेंजर को भी पिक कर लेता भाई वो लोखन विखन लगा दिये ला ओलोने भाई टार गुज जाएगा यह तो को यहां भी लगा फ्रेंड्स यह चीज देखो भाई भाई बाई बाई यह उल्टाएगी सि जो कि बहुत ही बुरा लगा मुझे कि मैंने इतना लो फिरोला व्रॉपिंग क्यों अठा लिया जो मैं वहां पर था तो मैंने बोरी वाली नाम देखा बराबर से देखनी पाया और मने बुकिंग पठाक से एकशिट कर लिया चलो कोई बात नई बोरी वाली में आ गया हो तो उबर का बोकिंग लाया था हमें 40 किलोमेटर का 300-400 रुपया इतना कम फिर पहली बार मिला भाई मुझे उबर का क्या आ रहा है क्या टेलीफोन एक्सेंस यह देखो फ्रेंट सव रुपय से दोस्तों इतना ज्यादा कमिशन लिया इसमें भाई देख रहो इतना गंदा दिया और ओला ने अच्छा दिया फ्रेंट ओला ने यहां पे 22-23 किलोमेटर का 498 रुपया दिया तो इस तरह से लगब अभी तुरंत बुकिंग मिल गया मुझे कल्यान हो गया रहा तो यह बुकिंग ले सकता हूं दिखाता हूं यह देखो फ्रेंट साड़े चार बजे का है 693 रुपया यह बुकिंग है मुझे चालो मेरे इस बुकिंग कैंसल करने से वहां किसी एक कभागी चमक जाएगा बा मैं यह बुकिंग कैंसल कर देता हूं और वहां किसी को यह बुकिंग तुरंद मिल जाएगा लो फ्रेंट तो फ्रेंट बोरी वाली स्टेशन से मुझे एक प्राइवेट बुकिंग मिला था ग्रूप बैसेज के द्वारा भीवंडी लाना था तो भीवंडी पैसेंजर को द्रॉप कर दिया 700 रुपे मिले है टोलोल के साथ ओल इंक्लोड है भीवंडी से गोकुल लगर भीवंडी लाया हूं बोरी वाली स्टेशन से 40 किलो मिटर था जिसका 700 बहुत ही बढ़ी पैसा था ग्रूप से मुझे मैसेज मिला था तो इस तरह से अभी 1700 का काम हो चुका है और मैं भीवंडी में हूँ और भीवंडी में देख लो भाई उबर पुरा लाली लालू इसका मतलब यह डिमांड चल रहा है पता है आपको लेकिन मैंने कल्यान से यहां से 13 किलो मिटर दूर कल्यान से मैंने एक रिजर्वेशन बोकिंग ऑल्रेडी एक्सेप्ट करके रख घंटे बाद तब तक बीच में यहां से कोई सर्ज वगरा बच जाए डिमांड तो है देख लिए से क्या आइसाब से बोकिंग मिलता है मिलता है कि आज बकरीत के दिन है तो गाडिया कम होगी जाहिर सी बात है तो सीन जी भी मैंने 200 कुछ रुपे का बोरी वाली में भर लि अभी उन्चास किलमेटर बोरी में भरने के बाद चला लिया हूं चालेस किलमेटर भीवनडी लाया हूं बाकी दो चार पांच किलमेटर खाली घूमा हूं और पैसेंजर को बोरी वह इस्टेशन पिक करने आना पड़ा था चार किलमेटर मुझे तो इस तरह से 50 किलमेटर लाड़ी अभी तक चल चुका है तो चलिए अब कल्यान की तरफ दिरे-दिरे मूव करते हैं और यहां से कोई कल्यान की लग जाए तो मज़ा है इसलिए इंतिजार कर रहा हूं कि कल्यान एक घंडे बात की बुकिंग है तो आधा घंटा ऐसे जाने में लगया तना 10-15 मिनि भी ले लिया था छे बच के पचास मिनिट पर तो वह नहीं कैंसल कर दिया उसके बाद मुझे ओला जानतों क्या बाजा ओला का गोला कल्यान से मुझे बिद्या बिहार कोहिनूर का मुझे एक बुकिंग लगता है चालीस किलो मेटर का साढ़े बारह सो रुपया और जो फे किलो मेटर का 1240 रुपया एक घंटा लगा है और जो फेयर हुआ था 1645 रुपया यानि कमिशन और काड के 1655 में मुझे जो पैसा मिला टोटल 1240 रुपया ये मुझे दिया है ओलाने एक तालीस कीलो मेटर का इस तरह से आज जो काम हुए पर एंड़ सतरा सो का पहले हुआ थ और अभी यहां से booking का बेट करता हूं बज रहा है booking बज रहा है फ्रेंट्स ऐसा नहीं बज रहा है लेकिन थोड़ा कम फेर चल रहा है थोड़ा अच्छा फेर आए साड़े आठ बजे तक अभी अच्छा फेर आएगा तो एक आग बुकिंग अच्छा लोवर पडेल या नरी किलोमेटर का राइड था और जो फेर मिला है चार सो छीयासी रुपया फंदरह किलोमेटर का आप लोगों को दिखा एक बुकिंग आर यह लोवर परिल का छे किलोमेटर का दो सो पांच रुपया देखो बज रहा है लाइफ 1.3 20 मिनिट का रूट है लेकिन यह बुकिंग मैंने लिया था पंदरह किलोमेटर का चार सो छीयासी रुपया ओला जो फेर हुआ था च्छेसों चवान रुपया ओला आज जबर्दस पैसे जही रहा फ्रेंड और अच्छा खास पोजर नहीं दे रहा उबर का आज बुकिंग तो आपने देखा 8 रुपय 9 रुपय के हिस साब से बुकिंग उठाया था हमें तो वेट कर तो थोड़ा यहां सा एकाग भी केसी यहां से मिलता धाई 300 में तो उठा के लेके चलता हूं ठीकि केसी यहां से मिलने वाला है बाकि साथ मुंबई का तो यहां से कुछ खास फेर नहीं मिलेगा तो फ्रेंड आ गया हो घर प किलमेटर गाड़ी हाला कि 600 की मेरा 220-230 कभी कभी 200 तो 600 की से अंजी में चल जाता है लेकिन 700 की से अंजी में 260 किलमेटर गाड़ी चलिए ट्रैफिक बिलकुल नहीं था रात में एसी एक पे था ब्लॉर और मौसम भी ठंडा था और फैन तो था ही अपना तो अच्छा कासा क पर रहा था तो 800 की से अंजी में मतलब दो बार से अंजी भर अभी भी दो पॉइंट सी एंजी है यहनी 100 रुपे की से अभी मेरी बची हुई है सिब 700 की से अंजी में मैंने 42 का काम किया है तो मातूंगा मैं था फ्रैंड मैंने यह के बुकिंग का डिटेल दिया कि ओला का जबरदस एक booking मिला उसके बाद दूसरा भी मिला लगातार बैक तो वो काम आ गया तो ओला का booking मैंने आप लोग को बताये कहां पता नहीं को आप लोग को बताया था तकि कितना फेर मिलना था मुझे वंजए फेंस तो इस तरह से जो सब मिला जूला के आज काम हुआ है अपना भाई मारूती का बहुत जबरदस्त है लेकिन कभी जबरदस्त है मैं इतना एक्सपरियेंस से बता देता हूं आप अगर एंजीपी का ऑईल डालते हैं और तो आपके माइलेज में बहुत फर्क पड़ता है आप जाओगे कोई भी ब्रेंड ले लोगे यह सेमी सेंथेटी के यह नह भाई तो कुछ फर्क पड़ता है मारूती के इंजन ओयल से क्योंकि इंजन ओयल से सीधा सीधा रिलेटेड माईलेज का पड़ता है क्योंकि इंजन जितना इसमीत होगा जितना ओयल अच्छा है जितना इंजन घरसड कम करेगा उतना ही फ्री चलेगा तो उतना ही एवरेज फिर से मेरा average गाड़ी का 222, 220 प्लस गाड़ी का average अब हो ही गया है 8 kg CNG में, तो चलो यह booking एक बार जाते हैं, फिर आप लोग को दिखा देता हूँ, 41 km का 1240 ओला का जबरदस booking था, तो अभी टाइम नहीं बता है आप लोग को, मैंने टाइम हो रहा है, 11 बचके 20 मिनेट, यान अच्छा ही मिल रहा है, नॉर्मल मिल रहा है, लेकिन ठीक ही मिल रहा है, रोज के हिसाब से traffic भी नहीं है, फिर भी फिर अज ठीक मिल रहा है, तो चलो भाई, यही काम रहा आपका, आप जो है पूरी डिटेर एक एक booking आप लोग को दिखा दिया, और साथ में एक 700 की private booking जो म झाम जया